नमस्कार नहीं welcome you all to StudyIQ। मैं हूं prashant dhawan. Now recently United Nations में एक बहुत ही विचित्र बात हुई है जिसको लेकर बहुत सारे आर्टिकल्स पब्लिश किए गए हैं। यहां पर आप देख पाएंगे islamophobia पर यूएन जनरल असेंबली में वोटिंग होती है और इंडिया इसे सपोर्ट नहीं करता। नहीं तो इससे पहले आप देखो ना, जब भी islamophobia को रोकने के लिए वोटिंग होती थी यूएन में, इंडिया उस रेजोल्यूशन को सपोर्ट करता था। मगर इस पर्टिकुलर केस में इंडिया ने सिंपल एक बात रेस करी है, दुनिया में 1.2 बिलियन हिंदूज हैं, 535 मिलियन बुद्धिस्ट हैं, 30 मिलियन सिख्स हैं, उनके बारे में क्या होगा, उनके बारे में कौन सोचेगा? islamophobia को काउंटर करना इंपॉर्टेंट है, मगर जो नॉन एब्राहमिक रिलीजन्स हैं उनके बारे में हम कब विचार करेंगे। ये जो छोटी सी क्लिप है भारत के एम्बेसडर की, जो आज के समय रिप्रेजेंट कर रही हैं इंडिया को टू द यूनाइटेड नेशंस, ये जो क्लिप है ये मैं चाहता हूं आप देखें, उसके बाद डिटेल में आपको बताऊंगा कि किस कंट्री ने islamophobia को रोकने के लिए वोट किया है और किस कंट्री ने इंडिया की तरह एब्सटेन कर दिया।
It is crucial to recognize, Mr. President, that Hinduism, with over 1.2 billion followers, Buddhism, with more than 535 million, and Sikhism, with over 30 million followers worldwide, are all subject to religiophobia. It is time that we acknowledge the prevalence of religiophobia rather than just single out one.
Now यहाँ पे आपका क्वेश्चन हो सकता है कि wait, too much information, wait, simple पहले भाषा में बताओ कि हुआ क्या है, ये सारा इशू शुरू कहाँ से हुआ, क्यों इंडिया को ये बोलना पड़ा कि इतने बिलियन हिंदू हैं, इतने मिलियन बुद्धिस्ट हैं, सिख्स हैं, इनके बारे में भी तो सोचो। आप सिंपली एक रिलीजन के बारे में ही जो फोबिया है उस पर ही क्यों काम कर रहे हैं? तो ये जो बात है ये शुरू होती है यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली। आपको पता होगा यूएन में दो बहुत ही इंपॉर्टेंट असेंबलीज हैं, एक तो है सिक्योरिटी काउंसिल जहां पे परमानेंट 5 कंट्रीज बैठते हैं, एक है जनरल असेंबली जहां पर 190 कंट्रीज से भी ऊपर मेंबर हैं। नाउ जनरल असेंबली में Pakistan और चाइना, जी हाँ Pakistan ने को स्पॉन्सर किया, चाइना, चाइना ने इसको सपोर्ट किया, और इन दोनों कंट्रीज ने एक रेजोल्यूशन प्रेजेंट किया। रेजोल्यूशन का नाम था मेजर्स टू कॉम्बैट islamophobia. दुनिया में जो islamophobia लगातार बढ़ता जा रहा है, islamophobia आप कह लीजिए जो लोग इस्लाम को फॉलो करते हैं उनके खिलाफ अत्याचार करना, उनसे नफरत करना, ये जो बढ़ता जा रहा है दुनिया भर में islamophobia, इसको हम कैसे काउंटर कर सकते हैं। और ये रेजोल्यूशन स्पेसिफिकली एक दिन को प्रेजेंट किया गया था जिस दिन का नाम है international day to combat islamophobia. जी हाँ, ये एक proper United Nations designated international day है, इसे हर साल ऑब्जर्व किया जाता है, international day to combat islamophobia. Now इस दिन ये रेजोल्यूशन प्रेजेंट किया गया। जो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन है वो भी यहाँ पर कूद गया, उन्होंने कहा कि हम भी सपोर्ट करते हैं इस रेजोल्यूशन को, और फिर हुई वोटिंग।
और वोटिंग में ये देखा गया कि किसी भी कंट्री ने इस रेजोल्यूशन के अगेंस्ट वोट नहीं किया। जो वोटिंग है ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। अब इधर आप देख पाओगे कि ये सब जो कंट्रीज है जहाँ पे ये प्लस का साइन लगा हुआ है ना ग्रीन में, इन कंट्रीज ने इस रेजोल्यूशन को सपोर्ट किया कि हाँ बिल्कुल हमें कदम उठाने चाहिए ताकि islamophobia दुनिया में रुके। नाउ जिन कंट्रीज पे कोई भी मार्क नहीं लगा हुआ, इन्होंने इस पूरे रेजोल्यूशन को अटेंड ही नहीं किया। फॉर एग्जाम्पल आप देखोगे इसराइल, इसराइल का यहाँ पर डेलीगेशन था ही नहीं, उन्होंने अटेंड ही नहीं किया इस पूरे रेजोल्यूशन को। सेम केस आप देखोगे इक्वाडोर, उसके अलावा फिजी, मॉरिशस, नाउरू, कई और कंट्रीज हैं जिन्होंने ऑल टुगेदर इस रेजोल्यूशन को अटेंड ही नहीं किया। किसी भी कंट्री ने इस रेजोल्यूशन के अगेंस्ट वोटिंग नहीं करी। नहीं तो यूजुअली आपके पास तीन ऑप्शंस होते हैं। एक रेजोल्यूशन प्रेजेंट किया गया, या तो आप इसको सपोर्ट करोगे, इन फेवर वोट करोगे, या फिर आप उसके विरोध में वोट करोगे कि इसको पास नहीं करना चाहिए, या फिर आप एब्सटेन कर दोगे। आप ऑफिशियली कह रहे हो कि ना मैं इसके सपोर्ट में हूँ ना इसके अगेंस्ट हूँ। इंडिया का जो स्टांस था ना, ये एब्सटेनेशन वाला था। इंटरेस्टिंगली देखिए, किसी भी कंट्री ने इस रेजोल्यूशन का विरोध नहीं किया। ऑब्वियसली कोई ये नहीं चाहेगा कि islamophobia को बढ़ाया जाए, कोई नहीं चाहेगा ऐसा, तो इसलिए किसी भी कंट्री ने ये नहीं कहा कि हम इस रेजोल्यूशन के खिलाफ हैं। एब्सटेन जब एक कंट्री करता है तो इसका प्राइमरी रीजन होता है कि इस रेजोल्यूशन में कुछ बदलाव करके इसको और बेहतर बनाया जा सकता है। नाउ अगर हम बात करें इस रेजोल्यूशन के सपोर्ट की, तो 115 कंट्रीज ने इसको सपोर्ट किया। इसमें Pakistan शामिल था, ऑब्वियसली Pakistan ने खुद ही प्रेजेंट किया था ये रेजोल्यूशन। China यहाँ पे था ऑब्वियसली, जैसे मैंने आपको बताया China सपोर्ट कर रहा था इसको। उसके अलावा United States of America, Uzbekistan, Vietnam, various countries ने इस रेजोल्यूशन को सपोर्ट किया और ये रेजोल्यूशन पास भी हो गया बिना किसी प्रॉब्लम के। मगर इंडिया ने यहाँ पे एक इशू ये रेस किया कि देखो, हम एक पूरा रेजोल्यूशन पास कर रहे हैं, दुनिया भर के कंट्रीज वोट कर रहे हैं कि islamophobia रोको, मगर बाकी फोबियाज का क्या? क्रिश्चियनोफोबिया भी होता है। अ, अगर हम देखें तो एंटी सेमिटिज्म, जो ज्यूज के अगेंस्ट नफरत बढ़ती जा रही है, अ, ये भी एक अपने आप में फोबिया है, उसका क्या? और जो नॉन एब्राहमिक रिलीजन्स हैं, देखो रिलीजन्स भी दो टाइप के होते हैं, एक तो एब्राहमिक, एब्राहमिक रिलीजन्स होते हैं इस्लाम, क्रिश्चियनिटी, जुडाइज्म, और फिर है नॉन एब्राहमिक रिलीजन्स जैसे कि Buddhism, Hinduism, Sikhism, even Jainism, various और रिलीजन्स आते हैं यहाँ पर जो नॉन एब्राहमिक रूट से आते हैं। तो इनका क्या, इनके अगेंस्ट जो फोबिया हो रहा है, इनके अगेंस्ट जो टेम्पल्स पे अटैक किए जा रहे हैं, जो हिंदूज के अगेंस्ट काफ़ी बार सोशल मीडिया पे नफरत फैलाई जाती है, हमने अभी रिसेंटली देखा एक्स डॉट कॉम पे क्या हुआ था, उस सबको हम कब रोकेंगे? तो ओवरऑल रिलीजनोफोबिया चाहे किसी भी टाइप का हो, इसके अगेंस्ट काम करने की जरूरत है। ये इंडिया ने मेन इशू रेज किया कि rather than focusing on just one religion, overall सभी रिलीजन्स के अगेंस्ट जो हेट फैलाई जाती है, जो नफरत फैलाई जाती है, उसको रोकने की आवश्यकता है।
This has led to the emergence of contemporary forms of religiophobia, particularly anti-Hindu, anti-Buddhist, and anti-Sikh elements.
These contemporary forms of religiophobia are evident in the increasing attacks on religious places of worship, such as gurudwaras, monasteries and temples, as well as the spreading of hatred and disinformation against non-Abrahamic religions in many countries. The destruction of the Bamiyan Buddhas, violations of Gurudwara premises, massacres of Sikh pilgrims in Gurudwaras, attacks on temples, and the glorification of breaking idols in temples all contribute to the rise of contemporary forms of religiophobia against non-Abrahamic religions.
Now question यहाँ पर यह आता है कि भारत का स्टांस क्या ठीक है, और ये क्वेश्चन पूछने का एक रीजन भी है। इंडिया का जो स्टांस है इसको लेकर कंट्रोवर्सी इसलिए आई है क्योंकि जो रेजोल्यूशन आप पूरा देखोगे ना, जो Pakistan China ने प्रमोट किया था, बाद में ओआईसी ने भी इसको सपोर्ट किया, अब ये पास हो चुका है, इसमें इसराइल का भी मेंशन है। इस रेजोल्यूशन में आप देखोगे यहाँ पर प्राइमरली लिखा है, the most egregious current manifestation of such sentiment is Israel's military onslaught in Gaza. और देखिए इसराइल की आलोचना यहाँ पर करी गई है, ये कहा गया है कि गाजा में इसराइल जो कर रहा है बहुत ज़्यादा गलत है। और साथ में देखो एक इशू ये भी आता है कि Israel in the future Gaza में जो कर रहा है ये और ज़्यादा एक्सट्रीम होने वाला है, इनका जो अटैक है ये बढ़ने ही वाला है गाजा में। और मोस्ट रिसेंटली इसराइल ने ये भी कहा है कि ये रफा बॉर्डर पे भी अटैक करना स्टार्ट कर देंगे। तो क्वेश्चन यहाँ पर ये आता है, मैं आपसे पूछूँगा कि क्या इंडिया ने ठीक किया इस रेजोल्यूशन को ना सपोर्ट करके, एब्सटेन करके, या फिर आप मानते हैं कि सिंस यहाँ पर कई इंडिया की जो फ्रेंडली कंट्रीज़ हैं वो भी इस रेजोल्यूशन को सपोर्ट कर रही थी, जैसे कि सऊदी अरेबिया, यूएई, तो एक बार को इस रेजोल्यूशन को सपोर्ट करना चाहिए था। तो लिखिएगा कमेंट सेक्शन में, मैं जानना चाहूँगा आपका ओपिनियन, सिंस लाखों लोग देखेंगे वीडियो, मैं जेन्युइनली जानना चाहूँगा आपका ओपिनियन कि क्या इंडिया का जो स्टांस है ये ठीक था या फिर आप मानते हैं कि नहीं, we should have taken a different stance. लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में। और हाँ, आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी, अगर आप upsc एग्जाम की एक बार लाइफ में प्रॉपरली प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो studyiq के जो कोर्सेज हैं ये अवेलेबल हैं, आप इन्हें परचेज कर सकते हैं। सिंपली जाइए कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आप देख पाओगे तीन लिंक आपको मिलेंगे, इंग्लिश बैच, hindi बैच, अगर आप प्योर hindi बैच परचेज करना चाहते हैं ये भी अवेलेबल है, और अगर आप मिक्स लैंग्वेज में चाहते हैं, hindi इंग्लिश का एक मिक्स हो, तो वो भी आप परचेज कर सकते हैं। सिंपली क्लिक करिए इस लिंक पर और आपके सामने ये पेज खुल जाएगा। अगर आप मोबाइल फ़ोन पे हैं तो studyiq की जो ऐप है ये भी आप कर सकते हैं डाउनलोड, और उसके बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है बाय पर, और बाय पर क्लिक करने के बाद ना आपके सामने ये स्क्रीन खुल जाएगी। नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे लिखा है टू ऑफर अवेलेबल। ये जो दो कोड्स हैं ये आप अगर लगाओगे तो डिस्काउंट आपको इतना मिलेगा नहीं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख पाएँगे जो प्राइस है अभी भी पच्चीस हज़ार रुपये दिखा रहा है, तो ये जो दो कोड्स हैं ये मत लगाइएगा, सिंपली नीचे यहाँ पर कोड यूज़ करिए पी डी टेन और प्राइसेस बहुत ज़्यादा गिर जाएँगे। सिर्फ तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको 30 महीने की वैलिडिटी के साथ studyiq का प्रीमियम upsc प्रिपरेशन कोर्स मिलेगा। और इस कोर्स की खासियत यह है कि आप प्रीलिम्स क्लियर कर देते हैं तो उसके बाद आपको दिल्ली इनवाइट किया जाएगा। आप studyiq की टीम के साथ मिलकर प्रिपेयर कर सकते हैं for mains and further examinations. आपको लाइव क्लास मिलती है, यहाँ पर प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज मिलती है, वन टू वन मेंटरशिप मिलती है, all for just twenty three thousand nine hundred and ninety nine rupees. So use the code P D ten to get the maximum discount you can get. और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.